हेलो एवरीवन, अब ये समय वो आ चुका है जिसमें बहुत सारे बच्चे ये वाला सवाल पूछते रहते हैं कि सर मैं नेक्स्ट ईयर के लिए ड्रॉप करूँ, jee 2024 के लिए ड्रॉप करूँ, या फिर जो कॉलेज मुझे मिल रही है मैं उसे ले लूँ। अब ऑफ कोर्स इसका जो जवाब है वो तो काफ़ी सब्जेक्टिव जवाब है, हर बच्चे के हिसाब से अलग-अलग जवाब हो सकता है। हर बच्चा अलग-अलग जगह खड़ा है, हर बच्चे की सिचुएशन बिल्कुल डिफरेंट है, हर बच्चा अलग-अलग क्षमताएं रखता है। उस केस में ऑब्वियस बात है कि इसका आंसर जो होगा वो ऐसा नहीं कि सब बच्चों पे एक साथ लागू हो जाए। इसलिए जो भी बच्चों के सवाल मेरे पास आते हैं, चाहे वो टेलीग्राम पे आते हैं, व्हाट्सएप पे आते हैं, इंस्टा पे आते हैं, तो मैं इंडिविजुअली रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। और रिप्लाई करने से पहले मैं उस बच्चे की स्थिति भी जानना चाहता हूँ कि एग्जैक्टली वो कहाँ खड़ा है। अगर मुझे कई बार ऐसा लगता है कि उस बच्चे की विल पावर उतनी अच्छी नहीं है, इतना कंसिस्टेंट नहीं है, तो मैं उसे बोल देता हूँ कि यार ड्रॉप लेने की आवश्यकता नहीं है, जब वो बारहवीं क्लास में कॉलेज मिल रही है उसे ले लो और वहाँ जाके आप अच्छी पढ़ाई करो। किसी दूसरे केस में हो सकता है कि एग्जैक्टली सेम परसेंटाइल आए हुए दूसरा बच्चा, जो मुझे ऐसा लगता है कि इसकी विल पावर अच्छी है, ये तो थोड़ा डिटरमाइंड लग रहा है और काफ़ी ग्राउंडेड टाइप का बच्चा है, तो मैं उस बच्चे को ऐसा बोलता हूँ कि यार तू पढ़ सकता है तो पढ़ ले, ड्रॉप ले, ड्रॉप लेने से अच्छा खासा फर्क पड़ेगा। तो इसका आंसर जैसा कि आप समझ गए होंगे ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स हैं और उन सब पैरामीटर्स का ध्यान रखकर ही इस बात का जवाब दे पाएंगे ड्रॉप लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बट फिर भी, अ, मैं एक इस वीडियो के थ्रू एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव डिस्कस करना चाह रहा था कि, अ, ड्रॉप लेते वक्त किन बातों का ध्यान रखें, ड्रॉप लेना है या नहीं लेना है इसमें किन बातों का ध्यान रखें, पूरे साल भर हम जो drop year के अंदर पढ़ाई करते हैं उसमें किन बातों का खास तौर से ध्यान रखना है कि हमारी जो रैंक है वो बेटर से बेटर आए और जो हमारी अपने आप से एक्सपेक्टेशन है उसके हिसाब से हम परफॉर्म कर पाए। सबसे पहली बात कि आखिर बारहवीं क्लास के साथ ही कॉलेज क्यों नहीं ले लेते, ड्रॉप लेने की आखिर आवश्यकता ही क्यों पड़ी। इसके लिए अलग-अलग बच्चों के अलग-अलग जवाब है। एक एक करके सबको एक बार हल्का फुल्का डिस्कस करते हैं तो आपको पूरी पिक्चर थोड़ा समझ में आएगी भी, और हो सकता है कि आप भी किसी न किसी कारण के साथ अपने आप को रिलेट कर पाओ। बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि वो पिछले दो साल के अंदर ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर उतना कुछ नहीं कर पाए जितनी उनकी क्षमताएं थी। किसी बच्चे को ऐसा लग सकता है कि मैं काफ़ी अच्छा पढ़ सकता था, लेकिन इलेवन ट्वेल्थ क्लास में शायद मैं ऐसी स्कूल में था जहाँ पर मुझे ना रेगुलरली जाना पड़ता था, उसके बाद इतना समय बचता ही नहीं था कि मैं अच्छे से पढ़ पाऊँ। या फिर कोई बच्चा ऐसा कह सकता है कि सर मैं इलेवन ट्वेल्थ के अंदर मेरे पेरेंट्स ने कहा कि पहले कम से कम स्कूलिंग तो पूरी कर ले, बारहवीं तो सॉरी क्या कहते हैं जेई तो बाद में भी कर सकते हो। तो हो सकता है किसी किसी बच्चे को ऐसा लगता हो कि जो उसकी क्षमताएं थी, जो उसकी एबिलिटी थी, उसके हिसाब से उसने इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर न्याय नहीं किया, वो न्याय करने के लिए उसे ड्रॉप लेना चाहिए। किसी किसी बच्चे को ऐसा लग सकता है। Of course it's a valid point, it's a fair point. लेकिन मैं ऐसा मान के चलता हूं कि जिस बच्चे ने इलेवन ट्वेल्थ क्लास के अंदर एटलीस्ट इवन एनसीईआरटी भी देख रखी है और jee main का एग्जाम दिया भी है, तो उसे इस बात को तो आइडिया लग गया होगा कि व्हाट जेई आस्क्स।
व्हाट जेई नीड्स, कि आखिर जेई के एग्जाम को क्रैक करने के लिए क्या चाहिए, तो उससे आप आइडिया लगा सकते हो कि आप में वो चीज़ है या नहीं है। If the answer is yes कि हाँ भाई मैंने जेई का एग्जाम दिया, भले मेरी तैयारी नहीं थी, मैंने जेई का एग्जाम दिया और मुझे ऐसा लगा कि इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए या फिर इन सवालों को ढंग से सॉल्व करने के लिए जो आईक्यू, एप्टीट्यूड, कंसिस्टेंसी चाहिए वो मेरे अंदर है। मैं एक साल के अंदर अगले 10 महीने 12 महीने पढ़कर मैं बड़े आराम से इस चीज़ को पार पा सकता हूँ। तो of course the answer is yes कि आप ड्रॉप ले सकते हो। कुछ बच्चों के मेरे पास मैसेज आए, उसमें एक हेल्थ इशू ऐसा रहा जो बहुत ही कॉमन था। किसी किसी बच्चे के खुद के हेल्थ इश्यूज थे या फिर परिवार में ऐसी कोई घटनाएं थी जिसके कारण वो 2 साल में अच्छे से नहीं पढ़ पाया, या फिर जैसे वो अच्छे से पढ़ने लगा वैसे वो किसी कारण से, या तो खुद के हेल्थ इशू से या फिर परिवार में कोई बात हो गई उसके कारण वो ट्रैक से हट गया। अगेन ये काफी वैलिड रीजन है। अगर ऐसा रीजन है तो पहले ध्यान रखना कि क्या ये जो हेल्थ इश्यू या फिर जो फैमिली इश्यू है क्या वो दूर हो चुका है। अगर वो दूर हो चुका है तो ही ड्रॉप ले। लेकिन अगर आपको लगता है कि वो हेल्थ इशू वापस से आ सकता है, भले ही माइनर रूप में आए, या फिर वो जो फैमिली वाला इशू था क्या वो वापस से आ सकता है, तो आप ऐसे केस में तो जो कॉलेज मिल रही हो वो ले। मेरे ख्याल से मेरे कहने का अर्थ समझ गए होंगे। तो हेल्थ इशू या फिर फैमिली प्रॉब्लम कोई ऐसी है जिसके कारण अगर आप लास्ट 2 साल में नहीं पढ़ पाए, वो प्रॉब्लम अगर अभी भी आज भी अगर है, भले उसकी 50% भी हो, तो उस केस में यार ज़्यादा रिस्क नहीं लेनी चाहिए, है ना। जो कॉलेज मिले वो ले लेना चाहिए, ड्रॉप नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगर वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है, अगर आपको लगता है कि हाँ हेल्थ इशू था, अब नहीं है, अब मैं सर बिल्कुल चंगा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, अब मैं बड़े आराम से पढ़ लूंगा, तो ड्रॉप ले सकते हैं। किसी किसी बच्चे को ऐसा लगता है कि सर मैंने अच्छा किया, बढ़िया पढ़ा, मुझे कोई इतना दिक्कत नहीं है, मैं पीसीएम अच्छे से समझता हूँ, मेरी टेस्टिंग स्किल्स भी बढ़िया है, कोई इतनी दिक्कत नहीं है, बट सर मुझे जो कॉलेज या ब्रांच चाहिए थी वो मुझे मिल नहीं रही है। ऐसे हर साल बच्चे मुझे मिलते हैं जिनकी रैंक 5000 6000 रैंक के आसपास होती है, उसके बावजूद वो ड्रॉप लेते हैं। बहुत सारे बच्चों को सुनकर अजीब लग रहा होगा, लेकिन ऐसा होता है। मैं तो काफ़ी सारे बच्चों को जानता हूँ जिनके पास रैंक होगी 5000, 6000, इवन 7, 8, 9, 10 हज़ार में तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो मेरे कॉन्टैक्ट में रहते हैं और वो कहते हैं कि सर हम ड्रॉप लेंगे, और ड्रॉप लेते भी हैं। इन बच्चों का मेन कारण क्या होता है कि सर मेरे हिसाब की ब्रांच नहीं मिल रही, सर मैं सोच रहा था कि यार कम से कम मैं ना ऊपर की टॉप आईआईटी के अंदर कंप्यूटर साइंस या इलेक्ट्रिकल तो मेरे पास होनी ही चाहिए। सर वो इस साल नहीं मिल रही, एक drop year है, करके देख लेता हूँ, मुझे पता तो है पीसीएम कैसे पढ़ते हैं, मेहनत करनी मेरे को आती है, मैं कर लूंगा। इस तरह का जो बच्चा होता है उसको मैं कुछ बहुत खास सलाह दे नहीं पाऊंगा, क्योंकि ये बच्चा पहले से ही समझदार है। जिस बच्चे ने 12वीं क्लास के अंदर 5, 6 हज़ार, 10 हज़ार, 12 हज़ार रैंक निकाल रखी है, वो बच्चा पहले से ही काफी हद तक समझदार, वो मैच्योर है, उसको एग्जैक्टली पता है कि वो क्या कर सकता है, उसकी क्या क्षमताएं हैं, जेई क्या पूछती है, और जो रैंक आज उसके आई है और जो रैंक वो डिमांड कर रहा है उसके बीच के गैप को कैसे फिल करना है। ये बच्चा काफी मैच्योर है इस बारे में। तो वो बच्चा अगर डिसाइड करता है कि हाँ सर मुझे ड्रॉप लेना ही है, तो उस केस में एज ए टीचर मेरे पास कुछ नया इनपुट नहीं बताने के लिए, अगर आपको लगता है तो ऑफकोर्स ले सकते हो।
लेकिन अगर कोई बच्चा इनमें से ऐसे, इनमें बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जो बोलेंगे सर पाँच हज़ार रैंक आ गई, बहुत बढ़िया है, मजे आ गए, लाइफ सेट है, मैं तो जो कॉलेज मिल रहा है वहाँ जा रहा हूँ, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, आराम से वहाँ जाओ और वहाँ जाके मेहनत करो। तो इस तरह का जो बच्चा है वो ऑफकोर्स अपने अंतरात्मा से सवाल पूछे और उसके हिसाब से ही जवाब भी दे। नेक्स्ट है, ये काफी बड़ी संख्या में बच्चे ऐसे मिल जाएंगे खास तौर से हिंदी मीडियम के और छोटे शहर के या गांव के बच्चे जो ऐसे कहेंगे सर मैंने बारहवीं क्लास तक बढ़िया पढ़ाई की बोर्ड की, बट मुझे जेई के बारे में कुछ खास ऐसा आइडिया था नहीं, सर मैंने बस इतना ही पढ़ रखा था, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जेई जैसा कोई एग्जाम भी होता है और कुछ जो ढंग के इंजीनियरिंग कॉलेज हैं वहां जाने के लिए इस कॉम्पिटिटिव एग्जाम को फाइट मारना होता है, मुझे आज पता लगा। तो सर अगर मुझे आज पता लगा तो आप ऐसे जज ही नहीं कर सकते मेरे को कि तूने दो साल तो वेस्ट कर दिए। दो साल, हाँ भाई उस बच्चे ने वेस्ट कर दिए होंगे जिसने जेई की पढ़ाई की होगी, मैंने तो पढ़ाई की नहीं ना, मैं तो बोर्ड वाला बच्चा हूँ। तो ये वाला जो बच्चा है ये अगर फाइट मारना चाहिए तो इसको तो ड्रॉप लेके फाइट मारनी ही चाहिए, कोशिश करनी ही चाहिए, ठीक है। ये एक्सपीरियंस इसके काम आएगा भाई, जिस बच्चे ने इलेवन ट्वेल्थ क्लास के अंदर जेई की प्रिपरेशन कर रखी है, भले उसका सिलेक्शन ना हुआ लेकिन उसे एक्सपीरियंस तो मिला ना कि यार एग्जैक्टली कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर किस तरह से कोशिश करते हैं, किस तरह से फाइट मारते हैं, किस तरह से सक्सेसफुल होते हैं, किस तरह से अनसक्सेसफुल होते हैं, सक्सेसफुल होने के पीछे कौन से कौन से फैक्टर्स हैं, अनसक्सेसफुल होने के पीछे पीछे कौन से कौन से कारण है। तो ये जो एक्सपीरियंस है उसके आगे जाके काम आएगा ना, भले वो आज के दिन उसका जेई में सिलेक्शन ना हो लेकिन उसकी एक्सपीरियंस काम आएगा। ये जो बच्चा है जिसने बारहवीं क्लास तक सिर्फ और सिर्फ बोर्ड की पढ़ाई की और कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं दिया, इसको तो इस एज पर, ये जो सत्रह अठारह साल की एज है, इसमें पक्की बात है कि कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना ही चाहिए, मतलब उसे आईआईटी जेईई ड्रॉप लेके देनी ही देनी चाहिए, जस्ट टू हैव एक्सपीरियंस। मतलब इसके साथ आईआईटी निकल जाए, एनआईटी निकल जाए, ये तो है ही है, मतलब आनी ही चाहिए, अच्छी रैंक आनी चाहिए, अच्छी एनआईटी मिलनी चाहिए, अच्छी ट्रिपल आईटी मिलनी चाहिए, आईआईटी भी जाना चाहिए। बट अगर मान लो ये चीज़ ना मिल पाए तब भी किस तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जाम को फेस करना होता है, कैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, कैसे हम उन अप्स एंड डाउन्स को फेस करते हैं, ये बच्चा अगर इस एज में अगर सीख लेता है तो आगे जाकर अगर मान लो कि वो यूपीएससी की प्रिपरेशन करता है या फिर मान लो कोई और चीज़ करता है, तो ये सारा का सारा एक्सपीरियंस उसके बढ़िया तरीके से काम आएगा। तो जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में हैं और जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ बोर्ड की पढ़ाई की है और उनको जेई के बारे में अब जाके पता लगा, तो they deserve a shot on IIT. ठीक, एक फैक्टर बड़ा ऑफकोर्स है कि बहुत सारे बच्चे, मतलब ये मतलब, मतलब मैं ऐसा नहीं कह रहा कि कोई एक या दो बच्चे ऐसा होगा, बहुत सारे बच्चे ऐसे मिलेंगे जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो है ना वो उन्होंने बिल्कुल मजे मजे में निकाल दी, मतलब कैसे उनका समय निकल गया उनको पता ही नहीं चला। पूरे टाइम वो यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर बैठे रहे, बाबा टाइप के लोग उनको समझाते रहे पहले कि दो साल के अंदर ऑल इंडिया रैंक वन कैसे लेके आए, फिर एक साल में ऑल इंडिया रैंक वन कैसे लेके आए, फिर छः महीने में सिलेबस कैसे कंप्लीट करें, फिर पैंतालीस दिन के अंदर कैसे है ना तीन सौ में से तीन सौ नंबर लेके आए। ऐसे करते करते उनका पूरा साल निकल गया और सिर्फ और सिर्फ वो स्ट्रेटेजी वीडियोस के इर्द गिर्द ही सारा का सारा काम चलाते रहे। उन बच्चों ने कभी सीरियस पढ़ाई, सीरियस टीचर को सीरियसली लिया ही नहीं, फिर एग्जाम ने उन बच्चों को सीरियसली नहीं लिया। तो ये बच्चे थोड़े से ना गलत जगह फंसे। इसमें फंसाने वाले की गलती इतनी नहीं है। ये जो बच्चे हैं थोड़े से इमेच्योर थे, बच्चा तो ग्यारहवीं बारहवीं क्लास का है ना, कौन सा कोई मेच्योर बच्चा है, वो तो जल्दी बातों में आ ही जाएगा। अगर ग्यारहवीं बारहवीं क्लास का जो बच्चा है जिसकी एज लगभग लगभग सिक्सटीन सेवनटीन ईयर्स के आसपास की है, उस बच्चे को एक टीचर ए ये कहे कि तेरे को बेटा बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तेरे को अपनी स्किल्स पर काम करना पड़ेगा, तुझे अपने एप्टीट्यूड पर, एनालिटिकल स्किल्स पर, एग्जाम स्किल्स पर काम करना पड़ेगा, कंसिस्टेंटली काम करना पड़ेगा, लॉन्गर आवर्स तक काम करना पड़ेगा, तब जाके शायद तुझे सक्सेस मिलेगी। एक टीचर ये बोल रहा है, दूसरा टीचर एग्जैक्टली उल्टी बात बोल रहा है। वो कह रहा है कि देख ऐसा है, मस्त रहो, खुश रहो, चल रहो, कोई खास दिक्कत वाली बात नहीं, आखिर के 45 दिन भी तुम ऐसा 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 बाबा टाइप कुछ करोगे तो तुम्हारा सिलेक्शन तो हो ही जाएगा। तो ऑफकोर्स जो 16-17 साल का जो बच्चा है जिसमें इतनी एनर्जी है, इतना कॉन्फिडेंस है, वो किसकी बात मानेगा? बी वाले टीचर की बात मानेगा, क्योंकि उसमें कम जोर लग रहा है ना, एफर्ट कम लग रहा है। तो ऐसे में बहुत सारा जो बच्चा है वो सिर्फ और सिर्फ इमेच्योरिटी के कारण ऐसा फंस जाता है। तो अगर आप में से कोई बच्चा अगर ऐसा है तो और उसने इलेवन ट्वेल्थ क्लास अगर बर्बाद की हो तो ऑब्वियस बात है कि ना उसके पास अभी एक मौका है। लेकिन अगेन इस पूरे चंगुल से बाहर निकलकर जो भी सीरियस टीचर हैं, जहां पर सीरियस पढ़ाई होती है, जेई इतना टफ नहीं है, कोई पढ़ा सकता है, मैं ऐसा नहीं कहता सिर्फ हम ही पढ़ा सकते हैं, ठीक है, बहुत ईजी है, बहुत टफ काम नहीं है। लेकिन वो टीचर जिनको एग्जैक्टली पता हो कि हाँ भाई क्या पूछते हैं, सवालों का क्या लेवल है, एग्जैक्टली आजकल जेई का क्या पैटर्न है, जिन लोगों ने ढंग से इस चीज़ की रिसर्च कर रखी है उनके पीछे पड़ो, उनके पैर पकड़ लो और पूरे साल भर उनके साथ रहो, बड़े आराम से सब कुछ हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, कोई चिंता वाली बात ही नहीं होगी। तो एटलीस्ट ना ये जो थोड़ा सा जो गाइडेंस वाला मामला है, इसमें आपको थोड़ा सा जो फन वाला एलिमेंट है उससे सीरियस वाले फैक्टर की तरफ आपको जाना ही पड़ेगा, कोई चारा ही नहीं है। कुछ सवाल ऐसे हैं जो मैंने पहले से लिख रखे हैं कि हाँ भाई बच्चे ये वाले सवाल पूछते हैं। पहला सवाल कि does drop affects placement? Of course not. Placement पर ड्रॉप का कोई बहुत बड़ा प्रभाव नहीं पड़ता। कॉलेज के प्लेसमेंट के अंदर आईआईटीज में, एनआईटीज में, ट्रिपल आईटीज में इन जनरल ये पूछते ही नहीं है कि आप बारहवीं क्लास के साथ एग्जाम दिया था या फिर आपने ड्रॉप के साथ दिया था। तो मान के चलो कि किसी प्रकार का कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं। हाँ, ये जरूर है कि मान लो कि किसी बच्चे ने क्लास ट्वेल्थ के साथ, मान लीजिए कि कोई टायर बी कॉलेज के अंदर, मान लीजिए कि उसके पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच थी और फिर उसका प्लेसमेंट हुआ, फिर उसी बच्चा, उसी के बराबर कोई बच्चा जिसने ट्वेल्थ के साथ ये सब कुछ मिल रहा था, ये सब छोड़ के उसने ड्रॉप लिया और थर्टींथ के साथ वो टायर ए कॉलेज में चला गया और लेट से उसके पास जो ब्रांच है वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई और उसका प्लेसमेंट हुआ। तो ये बच्चा भले ही एक साल लेट हो, लेकिन इसका जो प्लेसमेंट है इन जनरल, इन जनरल इस बच्चे के मुकाबले काफी बेटर होगा और वेल प्लेस्ड होगा और आगे जाके भी ऑफकोर्स उसे इस चीज का फायदा मिलेगा इन जनरल। तो ड्रॉप लेने में यह फायदा तो है कि अगर आपने अपने अंदर इंप्रूवमेंट कर लिया, अगर आपने कॉलेज में ब्रांच में अच्छा खासा अगर इंप्रूवमेंट कर लिया, तो वो जो नया वाला प्लेटफॉर्म है वो आपको अच्छा खासा एक लॉन्चिंग पैड दे देगा और आप वहां से फिर अपनी लाइफ को अच्छा खासा सेट कर सकते हो। हाँ, ऐसा जरूर हो सकता है कि रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस में कि मान लो कि कोई कंपनी आई और उस कंपनी को छह बच्चे लेके जाने थे। उन छह बच्चों में से पांच बच्चे उन्होंने सेलेक्ट कर दिए। अब एक बच्चे की दिक्कत आ गई कि यार ना एक बच्चा कौन सा सेलेक्ट करें, पांच में तो क्लियर थे कि यार ये पांच बच्चे में बड़े लग रहे हैं, इनको लेके जाएंगे। अब इनके पास दो कैंडिडेट हैं, एक है ए और एक है बी। ये दोनों बच्चे एग्जैक्टली सेम है, मतलब same extra curricular, same CGPA, same body language, same confidence, बिल्कुल मतलब एग्जैक्टली सेम है। वो डिसाइड ही नहीं कर पा रहे कि इन दोनों में से किसको ले जाएं। तो ऐसे केस में ऐसा हो सकता है, मैं नहीं कह रहा हूं कि ऐसा होता है, ऐसा हो सकता है कि वो जो इंटरव्यू लेने वाला जो बंदा है या फिर इंटरव्यू लेने वाला जो कमेटी है उसमें कोई बंदा ऐसे बोल दे कि यार इन दोनों में से ए जो है वो क्लास ट्वेल्थ के साथ आया था, ये बच्चा थर्टींथ के साथ आया, तो चलो एक काम करते हैं इसको ले लेते हैं। सिर्फ ये एक ऐसा केस है, ये भी तब जब सब कुछ मामला टाई हो रहा हो तब। लेकिन ऑब्वियस बात है कि यहां तक तो पहुंचा ये बच्चा थर्टींथ वाला एटलीस्ट, तो इसलिए ये ना सोचे कि हाँ भाई प्लेसमेंट पे कोई बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, आप रिलैक्स रहें। दूसरा बात कि does drop guarantees improvement? Of course not. मैंने तो बहुत सारे बच्चे देखे, मतलब बहुत सारे, मतलब बहुत सारे बच्चे ऐसे देखे जो ये मान के चलते हैं कि देखो सर मैं बारहवीं क्लास के साथ 89 परसेंटाइल तो मैं ले आया, अब मैं ड्रॉप कर ही रहा हूं तो ऑब्वियस बात है कि अब मेरा 98 तो हो ही जाएगा। मतलब वो मान के बैठा है, उसने ना कोई मेहनत की है ना कोई सवाल किए, सिर्फ डे ड्रीमिंग किए, सिर्फ और सिर्फ सोचता रहा कि मैं आईआईटी बॉम्बे जाऊंगा, दिल्ली जाऊंगा, रुड़की जाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा, अलर्ट काट दूंगा, और सिर्फ और सिर्फ ये करता रहा साल भर, और इस उम्मीद में कि अब जब ड्रॉप ले ही लिया है तो 89 के 98 तो मेरे आ ही जाएंगे। जैसे पूरा साल निकलता है इस सेम बच्चे के 87 परसेंटाइल आते हैं, सेम बच्चे के ड्रॉप लेने के बाद। लास्ट ईयर बेटर आ रहे थे, इस साल खराब आ रहे हैं। ऐसे बच्चे मिल जाएंगे आपको, बिल्कुल मिल जाएंगे। ये जनरल ट्रेंड नहीं है, लेकिन ऑफकोर्स 10% बच्चे तो ऐसे मिलेंगे, 10% 15% बच्चे ऐसे पक्का मिलेंगे, हर साल मिलते हैं मेरे को, जो पूरा साल भर गंवाते हैं, साल भर सिर्फ डे ड्रीमिंग करते हैं और मान के चलते हैं कि ड्रॉप लेने से ही परसेंटाइल बढ़ गई। अरे ड्रॉप लेने से परसेंटाइल नहीं बढ़ती है, ड्रॉप लेने से रैंक नहीं बढ़ती है, drop year को ढंग से यूज करने से, उसमें एफर्ट मारने से रैंक बढ़ती है, रैंकिंग बेटर होती है। तो ऐसा मान के ना चले कि हाँ भाई जैसे मैंने ड्रॉप ले लिया अब तो मेरा अधिकार बन गया बेटर रैंक पे, अब तो मेरा अधिकार बन गया है बेटर कॉलेज पे। अरे भाई ऐसा थोड़ी होती है, ध्यान रखें, इट डजंट गारंटीज। मेहनत करनी पड़ेगी, पढ़ाई करनी पड़ेगी, तब जाके इंप्रूवमेंट आपके अंदर आएगा। अगला सवाल, ये बहुत one of the most asked question again, can droppers get top ranks? यार देखो ऊपर की जो 100 रैंक है ना, उसमें जनरल ट्रेंड ये कहता है कि लगभग लगभग 5 बच्चों के आसपास तो ड्रॉपर मिल जाते हैं, कई बार 3 भी होते हैं, 4 भी होते हैं, लेकिन आप रफली मान के चल सकते हो कि 5 बच्चों के आसपास ड्रॉपर मिलते हैं। जैसे हम 100 रैंक रैंक से थोड़ा दूर दूर जाते हैं तो वैसे वैसे ड्रॉपर्स की डेंसिटी लगातार बढ़ती रहती है। जैसे ही हम फिर 1000 रैंक से लेकर 2000 रैंक के बीच के अगर बच्चे पकड़ते हैं तो इनके अंदर 700 से 800 के आसपास बच्चे जो होंगे वो ड्रॉपर मिलते हैं, और जो फ्रेशर बच्चे जो क्लास ट्वेल्थ वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ 300 ही मिलते हैं। मतलब पहली जो 100 रैंक है उस पर मैं मानता हूं कि क्लास ट्वेल्थ वालों का कब्जा है। उसमें भी अगर मान लो कोई थर्टींथ का बच्चा अगर मेहनत करे तो जा सकता है, पहुंच सकता है, अगर अच्छा टीचर हो उसके पास, अच्छी गाइडेंस हो, सीरियस लोग हो, सीरियस बच्चा हो, अच्छे से पढ़ाई करे, कंसिस्टेंटली पढ़ाई करे। लेकिन अगर आप पहले 100 रैंक को अगर छोड़ दें तो उसके बाद जैसे जैसे आप आगे जाएंगे वैसे वैसे ड्रॉपर्स जो है उनकी डेंसिटी लगातार रैंक्स पर, मतलब रैंक्स पर जो ड्रॉपर्स का कब्जा है वो लगातार बढ़ता जाता है। 1000 से 2000 रैंक में भी ड्रॉपर ज्यादा होंगे, 2000 से 3000 में भी ड्रॉपर ज्यादा होंगे, 3 से 5 में भी ड्रॉपर ज्यादा होंगे। और ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ कॉम्पिटिशन के बच्चों में ये ट्रेंड है, ऑल ओवर इंडिया में ही यही वाला ट्रेंड है कि पहले 200-300 रैंक छोड़ दो, उसके बाद ड्रॉपर्स की डेंसिटी लगातार बढ़ती रहती है। तो ठीक है, मेरे ख्याल से ना आप जवाब मिल गया होगा कि हाँ भाई टॉप रैंक्स आ सकती है। पहली सौ में ऑफकोर्स दिक्कत है, बाद में कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि ऑल इंडिया रैंक 1 भी ड्रॉपर रह चुके हैं, है ना, कम रहे लेकिन रह चुके। या ड्रॉप के फायदे और नुकसान, देखो मैं एक ऐसे एक जनरल बात बोल रहा हूं कि ड्रॉपर का डीमेरिट क्या हुआ। डीमेरिट हुआ कि यार एक साल एक्स्ट्रा लग गया, ठीक है। अगर हमने रिजल्ट में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट कर लिया, खुद में अगर अच्छा खासा इंप्रूवमेंट कर लिया, तो this 1 year is worth it. उस एक साल में कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ेगा। भाई एक साल कम पैसे कमाओ लोगे इतना तो फर्क पड़ेगा, और क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन ऑब्वियस बात है तो जॉब लगेगी वो बेटर लगेगी, जो प्लेसमेंट होंगे वो बेटर होंगे, जो पीयर ग्रुप होगा वो बेटर होगा, जो कॉलेज होगी वो बेटर होगी, अगर सब कुछ सही किया तो। डीमेरिट यही है कि हाँ भाई ठीक है, मेरा प्लेसमेंट एक साल लेट लगेगा, शादी एक साल लेट होगी, और तो क्या हो जाएगा, और कोई बहुत बड़ा ऐसा अंतर नहीं है अगर हमने सारी चीजें drop year में सही की तो। अब drop year के अंदर भी एग्जैक्टली वही सारी की सारी गलतियां कर दी जो हमने लास्ट 2 साल में की थी, तो ऑफकोर्स बड़ा फिर उस केस में तो है ना कॉलेज भी वही मिलेगी जो साल में पहले मिल रही थी, ब्रांच भी एग्जैक्टली वही मिलेगी और एक, एक साल पीछे हो चले जाएंगे। तो पहले सोच लो कि पढ़ सकते हो नहीं पढ़ सकते हो। पढ़ सकते हो तो ऑफकोर्स वर्थ इट, नहीं पढ़ सकते तो कोई बात छोड़ो और जो तुम्हें कॉलेज मिल रही हो उसको ले ले। अब यार ना how to plan the drop year, कि एग्जैक्टली drop year में करना क्या है। पहली बात तो ना कि लास्ट 2 साल में आइडेंटिफाई करो कि व्हाट डिडंट वर्क, कि आखिर मेरा सिलेक्शन या फिर मेरे मन मुताबिक रिजल्ट क्यों नहीं आया। क्या मैंने नोट्स नहीं बनाए, क्या मैं सिर्फ और सिर्फ लेक्चर देखता रहा, सवाल नहीं किया, क्या मैं मॉक टेस्ट लगातार छोड़ता गया, क्या मैंने रिवीजन नहीं किया, ठीक है, क्या मैंने सीरियस टीचर सिंसियर टीचर को फॉलो नहीं किया, क्या मैंने ऐसे टीचर्स को फॉलो किया जो इनिशियल वाले जो चैप्टर थे उन्हीं को बार बार पढ़ाए जा रहे थे और जो अच्छे वाले टॉपिक थे जिनके जेईई के अंदर बहुत सारे सारे सवाल पूछते हैं, भले वो सीबीएसई बेस्ड हो, वो वाले चैप्टर ही नहीं कराए। क्या ये गलतियां हैं? वो जो गलतियां उनको नोट डाउन करो और उन पर वर्क करो।
क्या गलतियों में यह कि मैंने सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट किया? क्या गलती यह कि मैं ओवर थिंक करता हूं? क्या गलती यह है कि मैं ना डे ड्रीमिंग करता रहता हूं कि मैं आईआईटी जाऊंगा तो ये करूंगा वो करूंगा? क्या मैं बार बार इस बात से चिंतित होता हूं कि मेरा रिजल्ट अगर अच्छा नहीं आया तो क्या होगा? क्या मेरी हेल्थ बार बार डिटेरिएट होती है? तो जो भी तुम्हारी मिस्टेक्स रही हो पूरे दो साल के अंदर, उन सारे के सारे मिस्टेक्स को एक बार नोट डाउन करो और अपनी उन मिस्टेक्स पर और उन कमियों पर काम करो। आइडेंटिफाई करो कि उनको दूर करने के लिए एग्जैक्टली करना क्या है और काम। जैसे for example, if you feel that कि ना तुम बहुत ज्यादा ओवर थिंक करते हो, तो अब तुम्हें सोचना पड़ेगा कि क्या तुम अगले साल अपने आप पर इतना काबू रख सकते हो कि तुम ओवर थिंक ना करके सिर्फ और सिर्फ सवाल के बारे में थिंक करो, कॉन्सेप्ट के बारे में सोचो, सॉल्यूशंस कैसे निकालते हैं इसके बारे में सोचो, कैलकुलेशन कैसे बेटर कर सकते हैं उसके बारे में सोचो, सिली मिस्टेक्स कैसे कम करनी है उसके बारे में सोचो। क्या तुम ऐसा कर सकते हो? If the answer is yes, take a drop. If the answer is no, don't take a drop. If the answer is कि सर पता नहीं, then don't take a drop. Confuse हो तब भी ड्रॉप नहीं, मना कर दो कि सर नहीं हो पाएगा तब भी ड्रॉप नहीं। ड्रॉप सिर्फ तब जब तुम कन्विंस हो कि हाँ सर इस बार मैं इन चीजों को ठीक कर लूंगा, ठीक कर लोगे तो ले लो ड्रॉप, इट्स वर्थ इट, वरना नहीं। तो मिस्टेक्स पर मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करें और उन पर वर्क करें, कार्य करें। Next is develop emotional quotient, testing skill, consistency. जैसे मैं इमोशनल क्वोशंट पे कैसा रहा हूं, जेईई के एग्जाम में अच्छा करने के लिए आईक्यू ऑफ कोर्स अच्छा होना चाहिए, और जो मुझे लगता है कि मोस्टली बच्चों का अच्छा है, मोस्टली बच्चों का आईक्यू इतना है कि वो बड़े आराम से जेईई के एग्जाम को क्लियर कर लें। लेकिन इमोशनल क्वोशंट मोस्टली बच्चों का अच्छा नहीं होता। इमोशनल क्वोशंट मींस एक तरीके से एडवर्स सिचुएशन मैनेजमेंट। पूरे के पूरे drop year के 10 महीने, 11 महीने, 14 महीने एक जैसे नहीं होंगे, उसमें अप्स एंड डाउन्स आएंगे आएंगे। कई बार मॉक टेस्ट में नंबर खराब आ गए, डीमोटिवेट हो गए, यार कुछ नहीं होना, लास्ट ईयर भी कुछ नहीं हुआ, इस साल भी कुछ नहीं होना, पढ़ाई लिखाई छोड़ी दी। एक मॉक टेस्ट में भयंकर तरीके से अच्छे खासे नंबर आ गए, तो फिर लगने लग गया कि अरे भाई मैं तो ब्रह्मा जी हूँ, मेरे को सब आता है, मुझे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। फिर अगले मॉक टेस्ट में वापस निपट गए। इसका मतलब इमोशंस तुम पे हावी हो रहे हैं, तुम्हें अपने इमोशंस को बेटर तरीके से कंट्रोल करना है। ऐसे ऐसे इमोशंस आ रहे हैं कि यार ना मेरे सारे सारे दोस्त तो ना कॉलेज के अंदर मस्ती कर रहे हैं, मैं तो यहाँ पर ऐसे करा रहा हूँ, इसके बाद पता नहीं कुछ हो गया नहीं होगा, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, वापस अगेन चिंता करने लगे। अगेन ये जो इमोशंस का जो टर्मोइल है ये तुम्हें निपटा देगा। अगर तुम्हें लगता है कि तुम इन इमोशंस पर कंट्रोल कर सकते हो और अपने आप को ऑक्यूपाइड रख सकते हो विथ योर स्टडीज, अगर तुम्हारा एटीट्यूड ऐसा है कि तुम सारे के सारे टाइम को बेटर तरीके से एफिशिएंटली यूज कर पाओगे, then take a drop, otherwise not. तो अपने इस एडवर्स सिचुएशन मैनेजमेंट पर और इमोशनल क्वोशंट पर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम अगले साल में काम कर सकते हो, इसको बेटर कर सकते हो, तो ना केवल जेईई में तुम बेटर परफॉर्म करोगे लेकिन पूरी लाइफ में ही बेटर परफॉर्म करोगे। ये तो हमेशा ही काम आएंगे। ये इमोशनल क्वोशंट तुम्हारे कॉलेज में काम आएंगे। उसके बाद अगर मान लो तुम यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हो, कैट की करते हो, आगे जाके बड़ा मान लो जीआरई जीमैट की करते हो, तब भी काम आएंगे।
अगर मान लो कि आगे जाके कोई एंटरप्रेन्योरशिप करते हो, कहीं पर जॉब करते हो, तब भी एग्जैक्टली यही सारा का सारा इमोशनल क्वोशेंट काम आएगा। लाइफ में जो भी अप्स एंड डाउन्स आएंगे उसको किस तरह से मैनेज करना है, अगर तुम्हें आता है तो तुम कर लोगे। If you feel that कि you can develop this emotional quotient और you can make your emotional quotient better, तब तो ड्रॉप ले लो, otherwise don't. Next is of course, है ना, इट्स नॉट अबाउट कि ना मैं साल भर पढ़ लूंगा सर, है ना, ड्रॉप ले लेता हूँ। पढ़ाई सब कुछ नहीं है, आखिर में तो देना तो एग्जाम है ना। उन 300 नंबर में से मैं कितने नंबर निकाल पाऊंगा, या फिर एडवांस के लेट से 396 नंबर है उनमें से कितने नंबर निकाल पाऊंगा, सारी कहानी तो उसकी है ना। तो एग्जाम स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। अभी तक तुम्हारी एग्जाम स्किल्स लेट से अच्छी नहीं है, तुम्हें पता है कि तुम सिली मिस्टेक कर रहे हो, तुम्हें पता है कि तुम कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हो, तुम्हें पता है कि तुम कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक कर रहे हो। अगर तुम्हें ऐसी फीलिंग है कि तुमने पहचान लिया है कि ये जो सिली मिस्टेक, कैलकुलेशन मिस्टेक या फिर जो कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक है, इन पर तुम अगले पूरे साल भर में काम करके अपनी एग्जाम स्किल्स को बेटर कर सकते हो और तुम्हारे मार्क्स ड्रास्टिकली इंप्रूव कर सकते हो, then take a drop, otherwise not. जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई बच्चा कहता है कि सर मैं सिली मिस्टेक सिर्फ और सिर्फ इसलिए करता था लास्ट के 2 साल के अंदर क्योंकि मैं बहुत एक अंडर कॉन्फिडेंट बच्चा हूं, मैं सवालों को फास्ट फास्ट पढ़ता हूं और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट माइन्यूट बातें होती हैं मैं उसको मिस कर देता हूं। अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि इस साल तुम अपनी रीडिंग एबिलिटीज को बेटर कर सकते हो, सवाल को अच्छे से पढ़ सकते हो, सवाल की एक एक बात को अच्छे से समझ सकते हो, कैन और मस्ट में क्या अंतर है, करेक्ट इनकरेक्ट लिखा क्या लिखा हुआ है, तो इसका मतलब तुम उनके सिली मिस्टेक्स को कम कर सकते हो। सर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं थी 2 साल में, अब मुझे ऐसा लगता है कि ना मैंने ऐसे टीचर पकड़ लिए जो कॉन्सेप्चुअल मेरे को बेटर तरीके से बातें समझा सकते हो और मुझे उनकी बातें समझ में आती है सर, अब कर लूंगा, then take it drop, otherwise not. तो हमेशा ही अपनी बेटा इस टेस्टिंग स्किल्स पर लगातार काम करते रहें। और इसके लिए वो वाला पॉइंट मैं वापस से रिपीट करूंगा कि बहुत सारे बच्चे ना drop year से सॉरी इलेवन ट्वेल्थ में अच्छा इसलिए नहीं कर पाते कि वो टेस्ट नहीं देते। टेस्ट दिया करो, drop year में एक भी टेस्ट नहीं छोड़ना है। कसम खाएं, कमेंट बॉक्स में लिखे भी कि मैं सारे टेस्ट दूंगा, और सारे टेस्ट देने में 3 स्टेप, उस टेस्ट के लिए रिवाइज करो, उस टेस्ट में रिवाइज करने के बाद अच्छे अच्छे से टेस्ट को बढ़िया से इत्मीनान से पूरे के पूरे माहौल में दो, यूं नहीं कि खड़े हो गए फिर बैठ के खड़े हो गए, पूरे अच्छे से माहौल में, और लास्ट में उस पूरे पूरे टेस्ट को एनालाइज करो कि कौन से सवाल सही हुए, कौन से गलत हुए, जो गलत हुए और जो छूटे उनमें मैंने मैं क्या बेटर कर सकता था। जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से 90 क्वेश्चंस थे और आपने उसमें से लेट्स से 60 क्वेश्चंस कर लिए, 30 क्वेश्चन आप नहीं कर पाए, तो आप पता करो कि उन 30 क्वेश्चन में ऐसा क्या था कि मुझसे वो 30 क्वेश्चन नहीं बने। वो 30 क्वेश्चन आपको कुछ सिखाना चाहते हैं, आपका एटीट्यूड ऐसा होना चाहिए कि आपका, आपका मानस ऐसा होना चाहिए कि आप उन 30 सवालों से कुछ सीखना चाहते हो। इफ यू फील दैट कि तुम उन 30 सवालों से कुछ सीख सकते हो तो, तो you can take it drop. अगर तुम्हें लगता है कि नहीं सर वो 30 सवाल तो कुछ होगा होगा, कुछ भयंकर होगा, मेरे को देखना ही नहीं उनकी तरफ, then then don't take a drop. Drop तभी लें जब तुम अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर निकलकर कुछ चीजें तुम्हें नहीं आती, जो सवाल तुम्हें नहीं आते, उनके साथ तुम टाइम स्पेंड कर सकते।
जो सवाल तुम्हें आते हैं उनके साथ तो तुम लास्ट दो साल में वैसे टाइम स्पेंड कर रहे हो, अगर वही अगला साल तुम्हें उन्हीं उसी तरह के सवालों के साथ अगर टाइम स्पेंड करना है और तुम अपने कंफर्टेबल जोन से अगर बाहर नहीं निकल पा रहे हो, then don't take a drop. क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो, जो कॉलेज में ले लो। अगर ड्रॉप ले रहे हो तो ध्यान रखना इस बात में कि क्या तुम्हारे अंदर इतनी विल पावर है कि तुम अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर जो सवाल, जो कॉन्सेप्ट तुम्हें नहीं आते हैं उसके सवालों के साथ तुम टाइम स्पेंड करो, अपनी कमियों पर वर्क करो, then take a drop. Drop ले ही इसलिए नहीं कि ना हमारी तैयारी के अंदर कुछ ना कुछ छेद है, कुछ ना कुछ लूप होल्स हैं। I have to work on those loop holes. Next is of course you have to be consistent, you have to make a plan and you have to execute it well. जैसे बच्चा ड्रॉप लेता है ना, ड्रॉप या इवन इलेवेंथ क्लास में जब पढ़ने आता है तो पहले महीने वो भयंकर पढ़ता है, फिर वो कम, फिर वो कम, फिर वो कम, फिर वो कम, फिर वो जब एग्जाम जस्ट चालीस दिन दूर होता है फिर वो यूट्यूब पे जाता है कि how to complete the syllabus in forty days, how to get all India rank in forty, और how to get all India rank one in forty days, तब वो वहां जाता है। You have to stay consistent. अगर सपने इतने बड़े लिए हैं तो एफर्ट भी तो उसी हिसाब से लगाने पड़ेंगे। एफर्ट तो सपनों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने ही पड़ेंगे। तुम सपने देख रहे हो भयंकर तरीके से आईआईटी दिल्ली, बॉम्बे, खड़गपुर, कानपुर, इनके पढ़ाई कर रहे हो तुम किसी प्राइवेट कॉलेज वाली, वो भी खराब प्राइवेट कॉलेज वाली, ऐसे कैसे चलेगा? ऐसे दुखी रहोगे। सुखी रहना है तो efforts should be directly proportional to your dreams. Dream बड़े हैं तो सपने बड़े रखना। You have to stay consistent for fourteen months. और वो कैसे होगा? एक फिक्स्ड प्लान बनाओ and stay disciplined and focus that कि तुम डिसिप्लिन्ड ज्यादा रखो, डिसिप्लिन पर भरोसा ज्यादा रखो और मोटिवेशन पर भरोसा कम रखो। एक फिक्स्ड टाइम टेबल बनाओ और उसको फॉलो करो रिलीजियसली। जैसा मैंने कहा कि डिसिप्लिन रहो, मोटिवेशन तो रहता है दो दिन तीन दिन, कई बार तुम दो माइक्रो सेकंड तीन माइक्रो सेकंड। डिसिप्लिन जो है ना ये हमेशा रहेगा, काम आएगा, मामला बिल्कुल सेट हो जाएगा। डिसिप्लिन करो, एक बढ़िया सा टाइम टेबल बनाओ और उस टाइम टेबल को रिलीजियसली फॉलो करो। और टाइम टेबल में इस बात का ध्यान रखें कि ना शुरू से ही आदत डालें कि कम से कम दिन में एक बार तीन घंटे लगातार पढ़ाई जरूर करें। कारण कभी बाद में डिस्कस कर लेंगे। जो भी प्लान बनाओ उसे एग्जीक्यूट अच्छे से करो। नेक्स्ट इज बड़ा स्टे फोकस्ड। पूरे के पूरे drop year के अंदर ऐसा समय आएगा ही आएगा जब तुम्हें लगेगा कि कुछ नहीं हो रहा। ये चीज दिमाग में इसलिए आई क्योंकि तुम फोकस्ड नहीं थे, तुम्हारा ध्यान पढ़ाई पे था ही नहीं। सवाल पे, कॉन्सेप्ट पे, थ्योरम पे, एक्सरसाइज वन के सवाल पे, पीवाईक्यू के सवाल पे अगर ध्यान रहता तो ये वाली बात दिमाग में आती ही नहीं कि बाकी दुनिया में क्या चल रहा है। तुम्हारा फोकस हटा और ये मान के चलो कि बाकी सारी बातें धड़ाम से आएंगी।
कि इस ड्रॉप, मैं तो drop year ले रहा हूँ, लोग बाग कॉलेज के अंदर मजे कर रहे हैं, drop year लेने के बाद भी कहीं मुझे उसी कॉलेज में ना जाना पड़ता है जिस कॉलेज में मेरा दोस्त पढ़ रहा है। ऐसी बात दिमाग में आएंगी आएंगी। दिमाग, ये बात दिमाग में इसलिए नहीं आ रही किसी बच्चे क्योंकि वो, वो बिजी है, वो सवाल कर रहा है, वो मेहनत कर रहा है। जैसे वो सवाल करना बंद किया, क्लास जाना बंद किया, टेस्ट देना बंद किया, वैसे ये सारी बातें हमला कर देंगी। और अगर एक बार उन्होंने हमला कर दिया, अब ये आसानी से पीछा छोड़ने वाली नहीं है। तो कोशिश ये करो कि वो हमला कर ही ना पाए। स्टे फोकस्ड, सिर्फ और सिर्फ अर्जुन की तरह मछली की आंख देखते रहो। और तुम्हारे लिए मछली की आंख ऑफ कोर्स क्या होनी चाहिए? आईआईटी, एनआईटी भी नहीं, आईआईटी, वो भी बढ़िया वाली, कोई दिक्कत नहीं। फिर उसकी तरफ लगातार देखते रहो और फोकस्ड रहो। बाकी सारे जो डिस्ट्रैक्शंस हैं कि मेरे दोस्त वहां चले गए, उसकी ब्रांच ये है, वो इतने मजे कर रहे हैं, ये ये सब गौण हो जाएगा। साल भर बाद में अगर तुमने अपनी औकात के हिसाब से अगर परफॉर्म कर दिया ना, तो सारी चीजें गौण हो जाएंगी, सारी चीजें नेग्लिजिबल हो जाएंगी, तो उनका कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। Last but not the least कि यार stay away from social media. जो भी तुम्हारा इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है, इवन यूट्यूब है जिसपे तुम वीडियो देख रहे हो, बंदी करने पड़ेंगे यार। भले ही मेरा वीडियो तुम यूट्यूब पे देख रहे हो, क्या जो फैक्ट हो तुम बोलने पड़ेंगे कि इनसे दूर रहना पड़ेगा। हाँ, कभी वीक के अंदर कुछ टाइम निकाल के कुछ अगर तुम्हें कोई बढ़िया चीज़ लगती हो देख सकते हो, मगर दूर रहना ही पड़ेगा। इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इन पर तो इतनी ज़्यादा ऐसी बातें हैं, मतलब जिन बच्चा अपना टाइम वेस्ट करता है, दिमाग और खराब करता है। वो भले ही है ना इंस्टाग्राम के ऊपर सिर्फ आधा घंटा बिताएगा, लेकिन उस आधे घंटे के अंदर अपने ही दोस्तों के कॉलेज के वीडियोस और फोटोज देख रहा होगा। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ उसका आधा घंटा वेस्ट होगा, अगले दो घंटे वेस्ट होंगे उसके। भले उसके दोस्त किसी फर्जी कॉलेज के अंदर बैठे बैठे मजे कर रहे होंगे, वो अलग बात है, लेकिन उसको देख देख के वो वो जो आईआईटी की तैयारी कर रहा था, जिस आईआईटी दिल्ली बॉम्बे की वो कोशिश कर रहा था, वो वो सारी तैयारी वहीं खत्म, सिर्फ फोटोज देख के। तो वो सोचता है सर मैंने फोटोज तो इंस्टाग्राम पर सिर्फ आधे घंटे चलाया। अरे तो इंस्टाग्राम आधे घंटे चलाया, दिमाग तेरा दो घंटे खराब हुआ है, तो इससे अच्छा उस आधे घंटे जाना नहीं ना वहां पे, वहां से दूर ही रहो। अपने ऊपर सोचो, अपने ऊपर सोचो कि तुम्हारा फायदा कहां पर है। तो ऐसे में मैं फिर से स्ट्रांगली सारे सारे बच्चों को कहूंगा कि थोड़ा सा बढ़िया से, अच्छे से, मजे से पढ़ो, खुश रहो। ड्रॉप तभी लें जब आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो कि आप अगले 14 मंथ तक अच्छी खासी पढ़ाई कर सकते हो। एक बात का और ध्यान रखना कि अगले साल jee main का जो पहला एग्जाम होगा वो जनवरी के अंदर ही होगा, इसलिए उसका सिलेबस अगर टाइम पे कंप्लीट करना चाहते हो तो ड्रॉप लेना है या नहीं लेना है ये भी जल्दी जल्दी डिसाइड कर लेना, वरना जिस तरह से लास्ट दो साल में सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ, अब इस साल भी सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा, इस चक्कर में ना पड़े, ठीक है। अगर ड्रॉप लेना है तो अभी डिसाइड करो कि सर ड्रॉप लेना है, और उसके बाद बाकी सारी चीजें सोचना कर दो बंद, और फिर अपने आप को हवाले कर दो पढ़ाई के, मेहनत करने के। मैं एक बात और क्लियर कर दूं कि हम लोग ऑफलाइन क्लासेस जयपुर में चलाते हैं। प्रवीण का एक ऑफलाइन बैच हमने बीस तारीख से भी स्टार्ट किया और हम बाद में स्टार्ट कर लेंगे, लेकिन अगर कोई उसमें अगर आना चाहे तो हमारे सपोर्ट नंबर पर कॉल कर सकता है। इसकी सारे के सारे जो इंफॉर्मेशन है वो डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिखवा दूंगा। ऑनलाइन बैचेस जो हैं वो भी बड़ा स्टार्ट होते रहते हैं प्रवीण के नाम से, प्रवीण ऑनलाइन के नाम से, उसकी मैं इन्फॉर्मेशन भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो अगर आपको उनके बारे में कुछ जानना हो तो उनको देख सकते हैं। पढ़ाई करते रहेगा। All the best.